हेलो नमस्कार साथियों, आप सबों को फिर से अपना यूट्यूब चैनल MAA ASHA E S point में स्वागत है। मेरे साथियों, आज की इस वीडियो में मैं आपको class 12 geography यानी कि भूगोल के तीसरा चैप्टर जनसंख्या संगठन चैप्टर के सभी लाइन बाय लाइन एक्सप्लेन करने वाला हूं। इसी वजह से आप लोग इस वीडियो को ध्यान से अंत तक देखेंगे। इसमें जितने जितने मेन पॉइंट है सबको मैं एक्सप्लेन करूंगा, इसलिए आप इसको ध्यान से अंत तक देखेंगे। और अगर आप इसको अच्छे से देख लेते हैं तो इस चैप्टर से यानी कि जनसंख्या संगठन से जितने भी क्वेश्चन शॉर्ट हो या लॉन्ग क्वेश्चन पूछा जाएगा या ऑब्जेक्टिव, आप उसको आसानी से बना लेंगे। इसी वजह से आप इसको ध्यान से अंत तक देखेंगे। और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे और अपने दोस्तों को भी शेयर करेंगे। तो आपका अध्याय तीसरा में क्या है, जनसंख्या संगठन। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं कि जनसंख्या संगठन क्या होता है। देखिए, जनसंख्या संगठन जनसंख्या की उन विशेषताओं को प्रदर्शित करता है जिसमें आयु व लिंग का विश्लेषण, निवास का स्थान, जनजातियां, भाषा, धर्म, साक्षरता, व्यावसायिक विशेषताएं आदि का अध्ययन किया जाता है। कहते हैं कि जनसंख्या संगठन जो है उन विशेषताओं को प्रदर्शित करते हैं, यानी कि वैसी विशेषताओं को प्रदर्शित करता है, यानी कि दिखाता है जिसमें जनसंख्या के आयु हो गया, लिंग हो गया, उसका विशेषता दिखाता है, निवास का स्थान के बारे में जानकारी प्राप्त करता है, जनसंख्या, भाषा कौन सा है, धर्म के विषय में, साक्षात का साक्षात मतलब साक्षरता, कितने पढ़े लिखे हैं, व्यवसाय कौन कौन कृषि करते हैं, कौन कौन सा व्यवसाय में जुड़े हुए हैं, तो ये सब का अध्ययन किया जाता है जनसंख्या संगठन के अंतर्गत। इसके अंतर्गत ग्रामीण नगरीय संगठन व उनकी विशेषताओं का भी अध्ययन किया जाता है। इसके अंतर्गत ग्रामीण भी और नगरीय दोनों का संगठन की विशेषताओं का भी अध्ययन किया जाता है। तो किसी देश के भावी विकास की योजनाओं को बनाने तथा निश्चित करने में जनसंख्या संगठन का महत्वपूर्ण योगदान होता है। अब आप कहेंगे कि जनसंख्या संगठन का क्या रोल होता है, तो देखिए, किसी भी देश के जो आने वाले विकास है, विकास की जो योजनाएं सब है, उसको निश्चित करने में जनसंख्या संगठन का महत्वपूर्ण योगदान होता है, यानी कि बहुत ज़्यादा भूमिका ये निभाती है जनसंख्या संगठन। चलिए अब जानते हैं कि लिंग अनुपात क्या है। तो लिंग अनुपात से तात्पर्य किसी देश में पुरुष और महिलाओं की संख्या से है। लिंग अनुपात का मतलब सीधे हो गया कि पुरुष और महिलाओं की संख्या से है। यह एक लिंग अनुपात के रूप में निकाला जाता है जो पुरुष और महिलाओं की संख्या के बीच का अनुपात होता है, यानी कि पुरुष और महिलाओं के बीच का जो अनुपात होता है उसी को हम लिंगानुपात कहते हैं।
दुनिया में लिंगानुपात प्रति हजार पुरुषों में 990 महिलाओं का है, जो लातविया में सबसे अधिक है। देखिए ये सिर्फ अपना भारत के विषय में नहीं है, ये अदर देशों की जितने भी दुनिया के जितने भी देशों हैं उसके विषय में बताया गया है कि दुनिया में लिंगानुपात प्रति एक हज़ार पुरुषों में 990 महिलाओं का है, जो लातविया में सबसे अधिक है, यानी कि ग्यारह सौ सतासी महिलाएं हैं एक हज़ार पर, यानी कि यहाँ पे कितना एक सौ सतासी महिलाएं ज़्यादा ही है। ये कहाँ है? लातविया में। तो सबसे आपसे क्वेश्चन भी करेगा कि सबसे अधिक लिंगानुपात कहाँ है, तो आप इसका आंसर होगा लातविया। और संयुक्त अरब अमीरात में सबसे कम है, और एक देश का नाम है संयुक्त अरब अमीरात, उसमें सबसे कम है, यानी कि एक हज़ार पुरुष पर चार सौ अड़सठ मतलब यहाँ पे महिलाएं हैं। सोचिए कितना का फर्क है, एक हज़ार में अगर आप चार सौ अड़सठ को अगर आप घटाइएगा, सोचिए चार सौ अगर अड़सठ घटाते हैं तो कितना ही बचता है, इतना समझिए इतना महिलाएं अभी कम है, यानी कि उसका फिफ्टी से भी आधा है। दुनिया में बहत्तर देशों में लिंगानुपात प्रतिकूल है। कहते हैं कि दुनिया के बहत्तर देशों में जो लिंग अनुपात है वो प्रतिकूल है, क्योंकि वहाँ कन्या भ्रूण हत्या, कन्या भ्रूण हत्या के साथ महिलाओं की निम्न आर्थिक स्थिति के कारण भेदभाव है। कहते हैं कि दुनिया के बहत्तर देशों में जो लिंगानुपात है वो प्रतिकूल है, यानी कि विपरीत है, क्योंकि वहाँ कन्या भ्रूण हत्या यानी कि पेट माँ के गर्भ में ही बच्चों को मार दिया जाता है। कन्या भ्रूण हत्या के साथ साथ महिलाओं की निम्न आर्थिक स्थिति के कारण भेदभाव भी रहता है। उसके बाद सामान्य तौर पर चीन, भारत जैसे एशियाई देशों में लिंगानुपात कम है, जबकि यूरोपीय देशों में लिंगानुपात अधिक है। कहते हैं कि समान तौर पर जैसे चीन हो गया, भारत हो गया, जैसे एशियाई देशों में लिंगानुपात कम है, जबकि यूरोप देशों में लिंगानुपात अधिक है। यानी कि यूरोप देशों में जो है ना स्त्रियों की संख्या ज़्यादा है, और चीन हो गया, भारत हो गया, ये सब में क्या है, स्त्रियों की संख्या पुरुष की अपेक्षा कम है। तो ये हमने जाने लिंगानुपात के विषय में। अब जानते हैं कि विश्व की जनसंख्या का औसत लिंग अनुपात कैसे निकालेंगे। तो देखिए विश्व की जनसंख्या का औसत लिंग अनुपात प्रति हजार पुरुषों पर 990 स्त्रियां है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपसे पूछा जा सकता है। स्त्रियों के लिंग अनुपात प्रतिकूल होने के प्रमुख कारण कौन कौन है? आपसे देखिए, आपसे क्वेश्चन करेगा, ऐसे ऐसे क्वेश्चन पाँच मार्क में भी पूछा जा सकता है या दो मार्क में भी पूछा जाएगा। अगर दो मार्क में पूछा जाएगा तो कम से कम दो से तीन पॉइंट आपको याद होना चाहिए। अगर पाँच मार्क में पूछा जाएगा तो इसके विषय में आपको थोड़ा सा वर्णन भी कर देना है, यानी कि अगर आप तीन चार पॉइंट को जैसे आपने याद किए हुए उसके विषय में थोड़ा वर्णन भी कर देना है।
तो लिंग अनुपात स्त्रियों के प्रतिकूल होने के प्रमुख कारण निम्न हैं। उसके बाद आप नंबर वन लिखेंगे स्त्री यानी कि भ्रूण हत्या, दूसरा स्त्रियों के प्रति घरेलू हिंसा, तीसरा है स्त्रियों के सामाजिक आर्थिक स्तर का निम्न होना। देखिए स्त्रियों, इसका जो लिंगानुपात का जो प्रतिकूल होना, होने का जो प्रमुख कारण है वो है स्त्री भ्रूण हत्या, यानी कि माँ के गर्भ में बच्चों को मार देना। दूसरा है तो उससे क्या होता है, बेटियों के आप देखिए, आप आजकल तो होता है चेकअप करवाता है, वहाँ दिखाई मतलब ऐसे पूछता है कि लड़का है या लड़की है, अगर लड़के का नाम सुनता है तो फिर उसको नहीं मारता है, अगर लड़कियों का नाम सुनता है तो कितने ऐसे हैं जो अपने आ, मतलब पेट में ही मार देते हैं लड़कियों के नाम से। दूसरा है स्त्रियों के प्रति घरेलू हिंसा। और क्या होता है, आपने देखे होंगे कई सारे घरों में स्त्रियों का कोई सम्मान नहीं दिया जाता, उसे लड़ाई हिंसा मार पीट है ना ऐसे करते रहता है। इस इसके कारण भी स्त्रियों की संख्या धीरे धीरे कम होते जा रही है। स्त्रियों के सामाजिक आर्थिक स्तर का निम्न होना, और समाज में तो आप जानवे करते हैं कि स्त्रियों का भी कितना मान सम्मान होता है, मतलब सब हर एक चीज़ों से उसको रोका जाता है। तो ये आपका प्रमुख कारण हो गया। देखिए प्रतिकूल लिंगानुपात वाला महाद्वीप हो गया आपको एशिया, नोट करेंगे। दूसरा है अनुकूल लिंगानुपात वाला महाद्वीप है यूरोप। प्रतिकूल लिंग अनुपात क्या है, चलिए इसको जानते हैं। प्रतिकूल लिंग अनुपात, आपके मन में प्रश्न उठता होगा कि ये प्रतिकूल लिंग अनुपात क्या है। तो देखिए जिन देशों में पुरुषों की तुलना में स्त्रियों की संख्या कम होती है, कहते हैं जिन देशों में पुरुषों की तुलना में स्त्रियों की संख्या कम होती है वहाँ स्त्रियों के लिए निश्चित रूप से प्रतिकूल परिस्थितियाँ होती है। यानी कि प्रतिकूल एक होता है अनुकूल, एक होता है प्रतिकूल, यानी कि समय के साथ उसमें क्या गिरावट होता है, प्रतिकूल परिस्थितियाँ होती है। स्त्री भ्रूण हत्या, स्त्री शिशु हत्या व स्त्रियों के प्रति घरेलू हिंसा के कारण ऐसे होता है। विश्व में बहत्तर देश इसी श्रेणी में आप आते हैं। सोचिए विश्व में बहत्तर देश ऐसे हैं जो ऐसे श्रेणी में आते हैं। चलिए अब जानते हैं कि अनुकूल लिंग अनुपात क्या है। तो देखिए जिन देशों में पुरुषों की तुलना में स्त्रियों की संख्या अधिक होती है वहाँ स्त्रियां निश्चित रूप से अनुकूल स्थिति में है। स्त्री शिक्षा, रोजगार एवं इनके जीवन के विकास की अनुकूल दशाएं तथा सरकारी नीतियों स्त्रियों के लिए अनुकूल स्थिति पैदा करती है। विश्व के एक सौ उनचालीस देश इसी श्रेणी में आते हैं। देखिए खुशी की बात है कि सिर्फ बहत्तर देश जो है प्रतिकूल लिंग अनुपात में आते हैं और एक सौ चालीस देश जो है इसमें आते हैं, यानी कि अनुकूल लिंग अनुपात में होता है, जिसमें जहाँ नारियों को सम्मान किया जाता है, जहाँ पे है नारियों की आर्थिक स्थिति सही है, है ना, जहाँ पे उसका मान्यता दिया गया है। चलिए हम नेक्स्ट जानते हैं कि वृद्धि होती जनसंख्या। देखिए जनसंख्या का वृद्धि होना एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें बुजुर्ग, बुजुर्ग तो आप जानते हैं कि बूढ़े जनसंख्या का हिस्सा अनुपात की दृष्टि से बड़ा हो जाता है। विश्व के अधिकांश देशों में उच्च जीवन प्रत्याशा एवं निम्न जन जन्म दर के कारण उच्च आयु वर्गों की जनसंख्या बढ़ी है। कहते हैं कि जनसंख्या का वृद्धि होना एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें बुजुर्ग जनसंख्या का हिस्सा अनुपात की दृष्टि से बड़ा हो जाता है, यानी कि क्या होता है, उससे बड़ा हो जाता है। और विश्व के अधिकांश देशों में उच्च जीवन प्रत्याशा एवं निम्न जन्म दर के कारण, यानी कि उच्च जन्म यानी कि वहाँ लोग ज़्यादा जीते हैं और निम्न जन्म दर यानी कि जन्मते हैं कम के कारण उच्च आयु वर्गों की जनसंख्या बढ़ी होती है। अब देखिए जिस देश में बूढ़े जल्दी मरेंगे नहीं और बच्चे जन्म लेते रहेंगे तो क्या होगा, जनसंख्या बढ़ेगा ना, इसी को तो हम वृद्धि कहेंगे। अब बूढ़े मरते जा रहे हैं और जितना जन्म जन्म ले रहे हैं बच्चे उससे ज़्यादा मरेंगे, तो ये क्या होगा, ये तो वृद्धि होगा नहीं ना, ये तो अवरुद्ध हो गया। चलिए नेक्स्ट पॉइंट है आपका आयु संरचना। आयु संरचना विषय में थोड़ा जानते हैं। देखिए आयु संरचना विभिन्न आयु वर्गों के या में लोगों की जनसंख्या को प्रदर्शित करती है। इसी के आधार पर यह ज्ञात किया जा सकता है कि विभिन्न आयु वर्गों में लोगों का कितना प्रतिशत है। तो इसके अंतर्गत तीन आयु वर्ग आते हैं। एक होता है बाल वर्ग जो जीरो से लेकर के चौदह वर्ष के बीच में आता है। दूसरा है प्रौढ़ वर्ग जो पंद्रह से उनसठ के बीच में आता है। और तीसरा हो गया आपको वृद्ध वर्ग जो साठ से अधिक में आता है। तो आपसे क्वेश्चन करेगा कि पंद्रह से साठ वर्ष के बीच में कौन सी जो आयु आते हैं, तो सबसे पहले आप ध्यान रखेंगे प्रौढ़। ये तीनों पॉइंट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको पूछा जा सकता है। चलिए अब जानते हैं कि आयु संरचना जनसंख्या की किन विशेषताओं को दर्शाती है। तो देखिए यदि जनसंख्या में जीरो से चौदह आयु वर्ग की जनसंख्या अधिक होती है तो आश्रित जनसंख्या का अनुपात अधिक होगा, जिसके कारण आर्थिक विकास धीमी होगा। आपको पता ही होगा कि जीरो से लेकर चौदह वर्ष के बच्चे जो है अपने माँ बाप पर ही पूर्ण रूप से निर्भर होते हैं। तो देखिए आर्थिक स्थिति का मतलब धीमी का होने का मतलब ये है कि माँ बाप जितना कमाते हैं वो अपने बाल बच्चे के पोषण पालन में ही लगा देते हैं। इससे क्या होता है, तरक्की नहीं होता है, हम विकास नहीं करते हैं।
दूसरा पॉइंट है कि 15 से उनसठ वर्ष की आयु में अधिक जनसंख्या होने पर कार्यशील अथवा अजर के जनसंख्या अधिक होने की संभावना होती है, जो देश के संसाधनों के दोहन करने में सहायक होती है। अब देखिए ये जो है ना 50 से 15 से लेकर के उनसठ तक के आयु में लोग क्या करते हैं, सब अपने आप पर निर्भर हो जाते हैं और अधिक से अधिक संसाधनों का भी उन्होंने क्या करता है, प्रयोग करता है। तो उससे क्या होता है, संसाधन में दोहन दोहन करने में सहायक होती है। और इसमें क्या होता है, सभी कार्यशील होते हैं, सब अपने रोजी रोटी खुद कमाते हैं और सब अपने आप पर निर्भर होते जाते हैं। नेक्स्ट है साठ वर्ष के ऊपर की आयु जन संरचना वर्ग में बढ़ती हुई जनसंख्या से वृद्धों की देखभाल पर अधिक व्यय होने का संकेत मिलता है। उपरोक्त तथ्यों से स्पष्ट होता है कि जनसंख्या के जनांकिकीय निर्धारण के रूप में आयु संरचना का अध्ययन बहुत महत्वपूर्ण है। देखिए कहते हैं कि साठ वर्ष के ऊपर की आयु संरचना वर्ग में बढ़ती हुई जनसंख्या से वृद्धों की देखभाल पर अधिक व्यय होने का संकेत मिलता है। अब जैसे कोई व्यक्ति साठ से प्लस होता है तो आजकल आप जानवे करते हैं कि प्रत्येक घर में बीमारी, जैसे ही वृद्धावस्था आएगा कि कोई ना कोई बीमारी जकड़ ही लेता है। तो उससे क्या होता है, उससे हमको क्या करता है, उस पर ज़्यादा उसके दवाई वगैरह करवाने में ज़्यादा हमको खर्च करना पड़ता है। तो जिससे क्या होता है, जो कमाने वाले होते हैं उस पर इफेक्ट पड़ते हैं। तो ये सारे पॉइंट आप इसको नोट करेंगे। और कहते हैं कि उपरोक्त तथ्यों से, यानी कि ऊपर के तथ्यों से स्पष्ट होता है कि जनसंख्या के जनांकिकीय निर्धारण के रूप में आयु संरचना का अध्ययन बहुत महत्वपूर्ण है। चलिए अब जानते हैं कि आयु लिंग या पिरामिड या संरचना क्या है। तो आयु लिंग कहते हैं कि जनसंख्या की आयु लिंग संरचना का अभिप्राय विभिन्न आयु वर्गों में स्त्रियों व पुरुषों की संख्या से है। पिरामिड का प्रयोग जनसंख्या की आयु लिंग संरचना को दर्शाने के लिए किया जाता है। आपसे क्वेश्चन करेगा पिरामिड पिरामिड का प्रयोग किसमें किया जाता है, तो पिरामिड का प्रयोग जनसंख्या की आयु लिंग संरचना को दर्शाने में किया जाता है। चलिए अब जानते हैं कि आयु लिंग और संतुलन के लिए उत्तरदायी कारक कौन कौन सब है। तो देखिए इसमें जो है जन्म दर व मृत्यु दर सबसे प्रथम कारण है जन्म दर और मृत्यु दर, दूसरा है प्रवास, तीसरा है ग्रामीण व नगरीय जीवन। तो जानते हैं कि जन्म दर व मृत्यु दर क्या है। तो इसके बाद देखिए विकासशील देशों में मृत्यु दर अधिक होने के कारण लिंग अनुपात में असंतुलन उत्पन्न हो जाता है। कहते हैं कि विकासशील देशों में मृत्यु दर अधिक होने के कारण, यानी कि वहाँ पे व्यक्ति ज़्यादा मरने के कारण, जो ज़्यादा मरते हैं वहाँ पे, तो लिंग अनुपात में असंतुलन उत्पन्न हो जाता है। और पुरुष जन्म स्त्री जन्म से अधिक होता है और समाज में स्त्रियों का गौण समझा जाता है। दूसरा है प्रवास। प्रवास के कारण भी उद्भव व गंतव्य दोनों में लिंग अनुपात प्रभावी होता है। रोजगार व शिक्षा के कारण पुरुष प्रवास अत्यधिक होता है। और प्रवास में देखिए देखिए एक एक जगह से दूसरे जगह जाकर के कमाना, वही ना, प्रवास के कारण भी उद्भव व गंतव्य दोनों में लिंगानुपात प्रभावित होते हैं। अब बताइए, कोई यहाँ पे रह रहे थे और अपने गांव छोड़ करके दूसरे जगह चले गए कमाने के लिए, तो क्या हुआ, यहाँ घटा और वहाँ लिंगानुपात बढ़ा कि नहीं बढ़ा, तो वही है। नेक्स्ट है, और इसका जो प्रमुख कारण है वो हो, हो जाएगा आपको रोजगार, शिक्षा। नेक्स्ट है कि ग्रामीण व नगरीय जीवन। ग्रामीण व नगरीय जीवन कहते हैं कि गांवों के लोग रोजगार व सुविधाओं के कारण नगरों में जाकर बस जाते हैं और जिससे नगरीय जीवन में लंग में लिंगानुपात अंतर आ जाता है। ये तो स्वाभाविक है कि कोई भी अगर ग्रामीण व नगरीय जीवन मतलब अपने गांव को छोड़ करके अगर कोई शहर में जाकर के बस जाएगा तो क्या होगा, नगरीय जीवन में लिंगानुपात अंतर दिखाई देगा कि नहीं देगा। नेक्स्ट है सामाजिक आर्थिक स्थिति। कहते हैं जिन देशों में स्त्रियों की सामाजिक आर्थिक स्थिति दयनीय है, यानी कि क्या कहा जाए, यानी कि कम है, जिस जहाँ पे कोई मतलब गरीबी है, यानी कि स्त्रियों के लिए, वहाँ भी स्त्रियों की संख्या प्रत्येक आयु वर्ग में पुरुषों की तुलना में कम है। अब चलिए जानते हैं कि ग्रामीण व नगरीय संगठन क्या है। साक्षरता दर, चलिए आप जानते हैं कि साक्षरता दर क्या है। देखिए, साक्षरता दर किसी भी देश की जनसंख्या का गुणात्मक पहलू है और किसी भी देश के साक्षर जनसंख्या का अनुपात उसके सामाजिक व आर्थिक विकास का सूचक होता है। साक्षरता दर क्या है, तो ये पॉइंट आप वहाँ पे नोट करेंगे, इसको याद कर लेंगे। अब है साक्षरता दर को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन सब है, तो देखिए साक्षरता दर को प्रभावित करने वाले कारक हो गया आपको आर्थिक विकास का स्तर, दूसरा है नगरीकरण। चलिए जानते हैं कि आर्थिक विकास का स्तर, कहते हैं कि अल्प विकसित अर्थव्यवस्था वाले देशों में साक्षरता का निम्न दर तथा उन्नत नगरीय अर्थव्यवस्था वाले देशों में उच्च साक्षरता दर पाई जाती है। कहते हैं कि अल्प विकसित अर्थव्यवस्था वाले देशों में साक्षरता दर क्या होता है, कम होता है, और जहाँ पे उन्नत नगरीय अर्थव्यवस्था वाले देश में क्या होता है, शिक्षा यानी कि उच्च होते हैं, यहाँ वहाँ वहाँ की जो शिक्षा प्राप्त करने की साधन होती है वो ज़्यादा होते हैं और सब पढ़े लिखे व्यक्ति ज़्यादा होते हैं। दूसरा है नगरीकरण। जिन प्रदेशों में जनसंख्या का अधिकांश भाग नगरों में निवास करता है वहाँ साक्षरता दर ऊंची है। अब, अब तो आपको पता ही होगा कि जो लोग शहर में रहते हैं वहाँ आपको अधिक से अधिक व्यक्ति आपको पढ़े लिखे ही मिलेंगे।
लेकिन कहते जैसे यूरोप के देश हो गया, लेकिन जिन देशों में ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत अधिक है वहाँ साक्षरता दर निम्न है। अब आप अगर आप गांव से बिलोंग करते होंगे तो आपको पता ही हो, होगा कि गांव में कितने व्यक्ति पढ़े लिखे हैं और कितने अनपढ़ हैं। तो इससे आप अनुमान लगा सकते हैं कि साक्षरता दर कहाँ ज़्यादा है और कहाँ कम है। अब है महिलाओं की सामाजिक स्थिति। तो देखिए, कृषि आधारित अर्थव्यवस्था में महिलाओं की स्थिति गौण होती है, इसलिए महिला साक्षरता दर निम्न पाई जाती है, जबकि औद्योगिक अर्थव्यवस्था वाले देश में महिलाओं में साक्षरता दर ऊंची होती है। अब नेक्स्ट है व्यावसायिक संरचना। व्यावसायिक संरचना देखिए, प्राथमिक पारिश्रमिक युक्त व्यवसाय कार्यों में संलग्न तथा इन्हीं कार्यों से जीविकोपार्जन करने वाली जनसंख्या के स्वरूप को व्यावसायिक संरचना कहते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपसे क्वेश्चन पूछ लेगा दो मार्क में कि व्यावसायिक संरचना किसे कहते हैं। तो लिखना है आपको, पारिश्रमिक युक्त व्यवसाय कार्यों में संलग्न तथा इन्हीं कार्यों से जीविकोपार्जन करने वाली जनसंख्या के स्वरूप को व्यावसायिक संरचना कहते हैं। जिन देशों में अधिकतर लोग प्राथमिक व्यवसाय में लगे होते हैं, यानी कि प्राथमिक व्यवसाय में आपको कृषि होगा, मत्स्य पालन, ये सब आएगा। प्राथमिक व्यवसाय में लगे होते हैं उनका आर्थिक स्तर निम्न होगा और वहाँ की व्यवस्था कृषि पर आधारित होगी। जहाँ अधिकांश लोग द्वितीय, तृतीय तथा चतुर्थक व्यवसाय में लगे होते हैं उनका आर्थिक स्तर ऊंचा होता है। तो इतना पॉइंट आप नोट करेंगे। चलिए अब नेक्स्ट एक वीडियो बनाएंगे जिसमें आपको विस्तृत रूप से चर्चा करेंगे प्रथम क्रिया, द्वितीय क्रिया, तृतीय क्रिया और चतुर्थ क्रिया के विषय में। बाकी इस चैप्टर में जितना मेन पॉइंट था हमने सबको एक्सप्लेन किए। ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट में बताएंगे। अगर आपको अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ आप हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे और अपने दोस्तों को भी शेयर करेंगे। बाकी so thanks very much, all the best. फिर मिलते हैं आगे की वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।